दोस्तों, आज बनाते हैं आलू मटर की सब्जी, वो भी कुकर में और कुछ ही मिनटों में। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अकेले रहते हैं, पढ़ाई करते हैं या जॉब करते हैं, टाइम नहीं है खाना बनाने का। हेलो दोस्तों, मैं हूँ उषा, Usha shakya kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने ले लिए हैं छः आलू, तीन प्याज और पाँच टमाटर, एक अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च। आप अपनी फैमिली के हिसाब से क्वांटिटी ले सकते हैं सब्जी की। और ये ले ली है मैंने मटर, एक कप के लगभग है, छील कर धो कर के ले ली है। अब आलूओं को काट लेते हैं। आप छोटे या बड़े कैसे भी पीसेस में काट सकते हैं। सभी आलू काट के तैयार हैं। अब दो मिर्च ली थी, उनको भी काट लेते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो हरी मिर्च ना डालें। हरी मिर्च काटने के बाद लिए हैं लहसुन की कलियां, उनको भी काट के डाल देते हैं। और ले ली है अदरक का टुकड़ा, उसे हम कद्दूकस करके डालेंगे, जिससे इससे बच्चे भी खा लेंगे। अगर काट कर डालते हैं तो बच्चे नहीं खाते हैं, उनके मुंह में आ जाती है तो वो नहीं खाते हैं। अब ले ली है मैंने एक मुट्ठी भर के मेथी, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। Aloo Matar ki Sabji में ये कोई नहीं डालता होगा, एक बार ज़रूर डाल के देखिएगा। आपको इस तरह से काट लेनी है, जैसे आप काट सकते हैं काट लें। सभी मेथी काट के तैयार कर ली है। अब ले लिए हैं प्याज, तो प्याज को भी हमें बारीक नहीं काटना है। इस तरह से आप मोटा मोटा रफली काट लें, बारीक चॉप करने की ज़रूरत नहीं है। जैसा भी काट सकते हैं आप काट लें। प्याज हमारे कट के तैयार हैं। अब काट लेते हैं टमाटर को, इसे भी हमने दो टुकड़ों में काट लिया है और डंठल की साइड से मैंने पहले से ही हटा दिया था। अब ले लिया है कुकर, गैस की फ्लेम ऑन कर ली है और आधा कप डाल दिया है सरसों का तेल। अब हल्का सा ये गर्म हो जाएगा, उसके बाद डाल दिया है जीरा और डाल दिए हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। एक चम्मच डाल दिया है हल्दी पाउडर और एक चम्मच डाल दी है धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल दी है लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच डाली है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे बहुत अच्छा कलर आएगा। अगर आपके पास नहीं है तब भी आपकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी। अब आलू, मेथी, मटर सभी को डाल दिया है और ऊपर से डाल देंगे प्याज कटा हुआ और डाल दिए हैं ये टमाटर भी ऊपर से इसी तरह से सारे रख दिए हैं। अब टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। सब्जियों को आपको भूनने की ज़रूरत नहीं है, हम दस पंद्रह मिनट प्याज, लहसुन सभी चीज़ भूनने में ही लगा देते हैं, उतने में हमारी सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। अब अच्छे से मिक्स कर लिया है और डाल देंगे पानी। तो मैंने डाल दिया है लगभग आधा लीटर पानी। आप अगर रसीली ज़्यादा सब्जी बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा डाल दें, अगर कम बनाना चाहते हैं तो कम डाल दें। अब ढक्कन को कर बंद कर देंगे और दो सीटी लगा देंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद इसका प्रेशर अपने आप निकलने दें, या जल्दी हो तो आप निकाल भी सकते हैं हाथों से। तो हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है, बहुत ही टेस्टी। अब इसके टमाटर के छिलके निकाल दें तो ये बहुत आराम से निकल जाएंगे। आप हाथों से भी निकाल सकते हैं, सभी टमाटर ऊपर आ जाते हैं। तो मैंने छिलके निकाल दिए हैं। गैस की फ्लेम फिर से ऑन कर दी है, थोड़ा सा और पकाएंगे। अब डाल दिया है गरम मसाला, जो पहले नहीं डाला था, आप बाद में ही डालें। ये बाज़ार का गरम मसाला है तो मैंने ज़्यादा डाला है, घर का है तो आप कम डालें। अब ऐसे ही ढक्कन रख दिया है, बंद नहीं किया है कुछ देर के लिए। सब्जी हमारी बनके तैयार है। अब डाल देते हैं ढेर सारा हरा धनिया और इसे चला देते हैं। अब सब्जी सर्व करने के लिए तैयार है तो सर्व कर लेते हैं। सभी चीज़ अच्छे से पक चुकी है, टमाटर, आलू, मटर सभी चीज़ अच्छे से मिक्स हो चुकी है। बहुत अच्छी ग्रेवी बनी है। आप इसे चावल से, रोटी से या नान से, पूरी से, किसी से भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, आपका टाइम बचेगा और सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, फैमिली में, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you. फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।